नमस्ते, मैं अभिषेक और चुनावी सफर में मैं चलते चलते इस समय पहुंचा हूं घोसी विधानसभा में। यहां पर इस समय जहां पे मौजूद हूं, यहां पर बसपा के प्रत्याशी जो हैं चुन्नू मियां हैं, वो प्रचार कर रहे हैं और लगातार लोगों के बीच जा रहे हैं। चुन्नू खां बोलते हैं इनको, हैं चुन्नू खां। चुन्नू खां प्रचार प्रसार कर रहे हैं, लगातार उनके समर्थक हैं, इस समय गांव में जुटे हुए हैं। लगातार आप देखेंगे तो लोगों से मिल रहे हैं और लगातार बातचीत हो रही है। तो अभी उनसे बातचीत करेंगे और जानेंगे क्या है चुनावी माहौल। और नेताजी इधर आ गए हैं तो थोड़ा सा हाल चाल जानते हैं। नेताजी इधर आ जाइए।
राजकुमार।
क्या हाल चाल है?
ठीक तो है भाईजान।
कैसा चुनावी माहौल चल रहा है?
चुनावी माहौल आपके सामने आप देख ही रहे हैं गांव-गांव घूम रहे हैं।
जी।
जनता की अभिलाषा लगी हुई है कि चेयरमैन साहब को जिता करके लखनऊ भेजने का काम करने कर रहे हैं।
जी। लखनऊ की एकदम तैयारी चल रही है।
एकदम तैयारी चल रही है।
जनता का कैसा सपोर्ट मिल रहा है?
जनता का, सर्व समाज का, सबका हमारे साथ सपोर्ट चल रहा है।
जी। जनता के बीच जा रहे हैं तो क्या माहौल लग रहा है, क्या समस्याएं दिख रही है लोगों की?
अरे तमाम गांव में समस्या है, बिजली है, सड़क है, पानी है, ये बछड़ा वछड़ा चल रहे हैं, इसी की समस्या दिख रही है।
हम्म, हम्म, लोग बता रहे होंगे ना नेताजी आई काम होना चाहिए।
जी।
जी।
पाँच साल मेरे कार्यकालों में चेयरमैन पद पे रहा तो घोसी को ले ले करके सबको ये अभिलाषा बनी हुई है कि हम चेयरमैन साहब को जो है विधायक बनावें।
जी। जी। तो चे- आप चेयरमैन साहब थे तो शहर में मतलब एक नगर क्षेत्र था आपका, पंचायत क्षेत्र था, अब ग्रामीण क्षेत्र में जान रहे हैं।
जी ग्रामीण क्षेत्र में हम जा रहे हैं तो जो हमारे लोग दस किलोमीटर पंद्रह किलोमीटर से आना जाना लगा हुआ है, मुख्यालय पे तहसील है, थाना है, सभी लोग ये जान रहे हैं कि कार्य क्षेत्र बढ़ रहा है तो विकास का काम उसी हिसाब से हर क्षेत्र में करेंगे।
चुन्नू खान जा रहे हैं, चुन्नू खान के सामने इस समय जो दारा सिंह चौहान है, पहले भाजपा से विधायक थे, मंत्री थे, इस समय सपा से आ गए हैं। यहाँ से इस समय भाजपा के सिटिंग विधायक विजय राजभर हैं। कितना मुकाबला देख रहे हैं आप?
हमारा जो है किसी से मुकाबले नहीं, हम ज़मीन पे हैं।
हम्म।
ये लोग जीत के चले आते हैं, फिर किसी गांव गिराव में दर्शन नहीं करते हैं। गांव की जनता ये कह रही है कि मेरे घर का बेटा है, तुमको भेजना है। बाहरियों को तीस साल से हम लोग देखते देखते थक गए हैं।
किससे लड़ाई मान रहे हैं आप अपना?
हमारी लड़ाई किसी से नहीं है, ये लोग हवा हवाई में लड़ रहे हैं, हम ज़मीन पे लड़ रहे हैं।
किसी से नहीं है। जमीन पर लड़ रहे हैं, जाते जाते चलते चलते बात करिए, जनता के बीच में जा रहे हैं। समर्थक कितने बजे सुबह निकल जाते हैं?
हम सुबह छः बजे घर छोड़ देते हैं, जी।
निकल जाते हैं। तो बसपा की तो इस समय शांति दिख रहे थे, लेकिन एक जो हम लोग माहौल बन रहे हैं, चुन्नू खान के आने से हो रहा है कि भाजपा मजबूत दिख रही है, क्या वजह हो गई?
ऐसा कुछ नहीं, भाजपा कहाँ, भाजपा तो फेल है।
हम्म।
विजय राजभर जी का समाज ही जो है फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा मेरे साथ चल रहा है।
हाँ।
जी।
यादव जी लोग भी आपके साथ चल रहे हैं मिले।
यादव जी चल रहे हैं सर्व समाज के चल रहे हैं, राजभर चल रहे हैं, चौहान चल रहे हैं, विश्वकर्मा जी चल रहे हैं, मौर्य जी चल रहे हैं, सभी लोग हमारे साथ हैं।
हाँ। हम्म। मतलब सब बंधन तोड़ दिया आप।
जी, सब बंधन टूट गया।
हम्म।
जी
तो कब आने जा रहे हैं मायावती उती जा रही हैं रैली करने?
जी, अट्ठाईस तारीख को जो है हमारी मुखिया मान्य बहन जी का अट्ठाईस तारीख को मंडल में आजमगढ़ जो है प्रोग्राम है।
हम्म। हम्म। अच्छा मंडल में।
ये मंडल
तो घोसी में रैली हो रही है कुछ?
घोसी में रैली नहीं है, घोसी में नुक्कड़ सभाएं होंगी, दो चार बड़ी भी जनसभाएं होंगी, जहां हमको स्थान मिलेगा वहां परमिशन के बाद हम करेंगे।
हम्म। अच्छा तो ये होगा इस समय विधायक विजय राजभर क्या लगा कुछ काम वाम करवाए?
हम बन बनगांव बनगांव निकला फ़ोन करत।
आप विधायक जी का तो कारनामा आपसे ज़्यादा हम नहीं बता पाएंगे।
हम्म।
बोझी से अमला के बीच में इनकी गाड़ी पे जो है धान रोपा गया, आप जानते ही होंगे कि बोझी से आने के लिए घोसी कम से कम डेढ़ घंटा समय चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
रोड जो है जर्जर हो चुका है।
हम्म। तो रोड खराब है एकदम।
जी, एकदम ख़राब है। आपसे ज़्यादा हम नहीं जान पाएंगे, इसलिए कि आप लोग मीडिया के लोग हैं, गली गली ज़िले में कोई जगह नहीं बची है कि आप न जाते हो।
थोड़ा उधर आप बातचीत करें तो आप समर्थकों से बात करते हैं। क्या माहौल लग रहा है?
माहौल तो महेंद्र राजभर पूर्व जिला पंचायत सदस्य नदवासरा।
राजभर जी हैं।
जी जी जी।
अरे आपके विधायक जी हैं उनको छोड़ दिए हैं।
अच्छा यहाँ देखिए वसी वसीम इकबाल चुन्नू चेयरमैन एक ऐसा यहाँ नाम है घोसी विधानसभा में कि ये घोसी में यह समझ जा समझ जाइए कि ये सबके हितैषी हैं सबके मददगार हैं और चुनाव तो यह अब लड़ रहे हैं लेकिन इसके पहले बहुत काफ़ी अरसों से यह दबे कुचले गरीब की हमेशा मदद किया करते हैं और इनके आगे न कोई जात है न कोई धर्म है न कोई जात है न कोई पात है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये एक तरह से मसीहा बन चुके हैं गरीबों के यहाँ।
क्या लग रहा है नेताजी?
मेरा मेरा नाम राजकुमार विश्वकर्मा है और सारे विश्वकर्मा समाज यानी यहाँ जाति पात सब बंधन टूट गया है।
हम्म। जी जी। हम्म।
वसीम इकबाल भाई गरीबों, दलितों, जितने लोग सर्व समाज के जो गरीब हैं सबको मदद करने वाले हैं और यहाँ पर इनसे किसी से लड़ाई नहीं है।
बस खान पे भरोसे में जब बन गया और इनके लेके
ये तो रिजल्ट इनका निकल चुका है, एकदम
निकल चुका है।
जी जी।
क्या लगा था भैया?
निकल चुका है।
मैं मेरा नाम रविंदर कुमार यादव जी है।
हाँ।
और जिस शख्स का आप नाम ले रहे हैं इस बार घोसी विधानसभा में जो शख्स बहुजन समाज पार्टी का प्रत्याशी बना है, पहले तो आप जान लीजिए, जानते होंगे तो ठीक है और नहीं जानते होंगे तो आप पता कर लीजिएगा।
जी। जी।
यह एक बहुत बड़ी शख्सियत का नाम है वसीम इकबाल उर्फ चुन्नू।
हम्म।
कोई आसान नहीं है कि ऐसे ही सब बन गया है। ये पचास साल की जो पचास साल में चुन्नू भाई ने जो किया है, इस बार जनता बता देगी कि असली और नकली में क्या फ़र्क।
हम्म।
तो नकली है आप यादव जी हैं यादव जी लोग साइकिल सवार हैं जिंदाबाद कर अखिलेश भैया।
हम यादव जी की बात नहीं करते हैं, आप क्यों परेशान हैं? बहुत सारे यादव हमारे साथ हैं, हम अकेले यादव थोड़े घूम रहे हैं, हम लोग दो लोग चार लोग घूम रहे हैं, यादव तो बहुत ना है यहाँ पे।
हम्म, हैं।
यहाँ बात जात और पात की नहीं है, न यादव की है, न राजभर की है, न हिंदू की है, न मुसलमान की है, न हिंदू न मुसलमान, बस एक अच्छा इंसान।
इंसान चाहिए। तो क्या लग रहा है बसपा का पलड़ा भारी लग रहा है मुख्यमंत्री बन
बिल्कुल भारी नहीं है यार, यहाँ तो हंड्रेड परसेंट कहीं कोई लड़ाई में नहीं है, तो फर्जिफिकेशन चल रहा है।
यहाँ आंधी चल रही है।
हाँ।
यहाँ आप बताओ, आप समझ लो, यहाँ एक प्रत्याशी मधुबन से आता है और यहाँ चुनाव लगने के बाद फिर वही बिस्किट खिलाने वाला काम। आप फिर दस तारीख को जाएंगे, दस तारीख के बाद यादव जी लोग क्या करेंगे? दस ता, दस तारीख के बाद आप क्या करेंगे बताइए?
मतलब बुद्धिमान मतलब मतदाता बुद्धि खोल रहा है थोड़ा।
बुद्धि क्यों नहीं खोलेगा? हमको जमीन पे नेता चाहिए, हम लीडर पैदा करना चाहते हैं। यहाँ पे एक लीडर आया है और लीडर पैदा हो के रहेगा, बिल्कुल कर देंगे।
कर देंगे आप लोग। क्या?
सेठई यादव जी।
सेठई यादव जी देखिए बड़ा आप लोग उत्साहवर्धन कर रहे हैं।
जी।
गलवा बैठ गए कितना चिल्लाता हुआ।
अब भाषण देना पड़ता है, जनता में बोलना पड़ता है।
क्या बोलते हैं भाषण थोड़ा नमूना दे दीजिए तो।
देखिए, जिस महान नेता का हमारे घोसी गरीब के रहनुमा का नाम ले रहे हैं, माननीय वसीम इकबाल साहब का, यह मंदिर, मस्जिद, गरीब की बेटी की शादी, किसी के घर में आग लग गई, पूरे वर्ष भर का ये राशन देते
हम्म, हम्म, हम्म। थोड़ा जिंदाबाद करिए लगा दीजिए मैं तो आके।
बहुजन समाज पार्टी जिंदाबाद, वसीम इकबाल
हैं, उसके घर पर।
बोलिए आप बोलिए आप।
साहब जिंदाबाद।
अब सुनो बाबू, उसके घर अपने घर से ईंटा भेज करके भट्ठा से कटरैन डलवा देते हैं, गरीब की बेटी की शादी कर देते हैं। बच्चे अगर क्रिकेट खेल रहे हैं, वॉलीबॉल खेल रहे हैं, उसमें दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार दान करते हैं, बच्चों का उत्साह वर्धन करते हैं। अगर पहलवान यादव समाज का दंगल होता है तो यह वसीम खान जी यादव के सर पर सोफा बांधते हैं, बड़ी पगड़ी साल उड़ाते हैं, गमछा देते हैं, हर पहलवानों को हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, पाँच सौ रुपया दे के यादव का मान सम्मान बढ़ाने का काम करते हैं। और पूरा पूर्वांचल के हमको बोलने दिए, हमारे पूर्वांचल के बलिया, जौनपुर, गाजा, गाजीपुर, आजमगढ़ के पहलवान यादव सारे लोग आ चुके हैं कि अगर यादवों का सम्मान सम्मान कोई है, स्वाभिमान तो उस व्यक्ति का नाम है माननीय वसीम इकबाल चुन्नू भाई।
क्या? चार पाँच।
चुन्नू भाई, इनकी लड़ाई आप जो कर रहे हैं, एक तरह से आप हंसी भी मानेंगे। इंसान की बात छोड़िए, ये पेड़ परास भी चुन्नू इकबाल, चुन्नू इकबाल बोल रहे हैं, वसीम इकबाल।
देखिए ये है समर्थक पेड़ परास भी चुन्नू इकबाल चुन्नू इकबाल बोल रहे हैं।
ये।
ये माहौल चल रहा है। चाचा से भी मिल गए। चाचा का माहौल बा?
नहीं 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 हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
का नाम बा? का नाम बा आपका?
अवधेश सिंह।
अवधेश सिंह जी क्या लग रहा है माहौल?
हाँ बहुत अच्छा माहौल है।
किसके पक्ष में?
चुन्नू इकबाल के।
चुन्नू इकबाल के जीत जाएँगे चुनाव।
हाँ हाँ। हाँ हाँ जी जाएँगे।
कमल के फुलवा का होई?
अरे वो गल हेरा गल भीतर गल।
हेरा गए आ साइकिलिया साइकिलिया सब हो जाए यहाँ पे।
हाँ हाँ सब पंचर उंचर हो जाइए सब। हाँ हो जाइए।
माहौल टाइट है।
टाइट है।
देखिए अब गांव का देखिए गांव से खेत खलिहान से लोग आ रहे हैं। चाचा रुकिए का माहौल बा?
ठीक है ठीक है।
ठीक बा?
हाँ ठीक माहौल है।
ई का घास के गेहूं काट लेला तू तो?
गेहूँ कटा रास्ता खातिर।
अच्छा रास्ता खाते हैं तो दो दिन रुक गए होता तनी।
हाँ हाँ। नहीं तो माटी उठी ना।
अच्छा माटी उठी।
हाँ हाँ।
चुनावी माहौल का बा?
हाँ ठीक है।
चुन्नू माहौल का बा नेताजी के चुनाव का?
ठीक है ठीक है नेताजी।
हाँ हाँ।
हाँ हाँ।
इनकी चिन्ह तो बा के भाई?
अरे भट्ठा अल्लाह क्षेत्र का नहीं भट्ठा मालिक हुआ फिर अब विधायक बनिए।
विधायक बनिए तो कुछ काम हम कैले ना मिले ना कबो आलो सुख दुख में आवे ना आवत रहना।
और का? हाँ? अल्लाह कहाँ ज़रूर आवला हाँ हाँ कौनो काम आवला हाँ हाँ।
देखिए देखिए देखिए।
इनकी ऐसा ना केहू आदमी ना मिलल।
हाँ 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 हाँ
हाँ अपन एरिया का। हाँ वो तो बहुत थाना कि अइलन सन नौसिया चल गेलन सन।
हाँ हम्म, हम्म।
हाँ
मतलब माहौल टाइट है।
नौसिया चल टाइट है हाँ।
तो देखिए जिस व्यक्ति से मिले लोग बड़ा पहचान बनाए आप, बड़ा पहचान बनाए हैं।
जी उन्नीस सौ नवासी से मैं भट्टे का काम करता हूँ।
हाँ। हम्म।
हमारे यहाँ सब छोटे वर्ग के लोग ही काम करते हैं। दलित समाज है, राजभर समाज है, चौहान समाज है, ज़्यादा हमारा जुड़ाव इन्हीं से है।
हम्म।
और बाकी अपने लोगों में तो है ही है, उसको बताना नहीं है।
हम्म।
और यादव समाज में कहीं भी अंगल है, दंगल है, काशीदास बाबा पूजा है, कहीं भी आमंत्रित हूँ तो मैं छोड़ता नहीं भैया।
हम्म। हम्म।
जी जनता के बीच मेरा
मतलब जनता के बीच में रहे हैं। हाँ, लेकिन जनता के बीच में आप रहे हैं, लेकिन फिर कहा कि आपका जिससे मुकाबला है मौसम वैज्ञानिक है दारा सिंह चौहान, उनको बड़ा पहले पता चल जाता है क्या माहौल टाइट है किसके पक्ष में है।
दो बार राज्यसभा, एक बार सपा से, एक बार बसपा से, एक बार बसपा से सांसद रहे, फिर जो है बीजेपी में गए, पाँच साल विधायक रहे, कैबिनेट मंत्री रहे, मधुबन विधानसभा से वो चुनाव लड़ के जीते।
हम्म। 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 हम्म।
हर आदमी जो है अपनी ज़मीन बनाता है तो अपनी ज़मीन को कायम रखता है।
हम्म।
अब क्या क्या कारण है कि वो छोड़ के घोसी में चुनाव लड़ने आए हैं, अब हम नहीं बता पाएंगे, उसके बारे में आप बेटर जानते होंगे।
हम्म। मैटर जानेंगे तो लड़ाई देंगे ना आपको।
हमारी दारा से कहाँ लड़ाई है, हमारे तो सीधे सीधे जो है बीजेपी वर्सेस चुन्नू की है, लेकिन कोई उनसे भी मुकाबला नहीं होगा।
हम्म। चलिए। हाँ।
चुन्नू के बारे में सभी लोग जानते हैं, सर्व समाज को हम नहीं कह सकते कि हमें किसी का वोट नहीं है।
देखिए तो ये बाबा कह रहे हैं कि सर्व समाज हमारा है। देखिए पूरा एकदम लगातार प्रचार प्रसार में जुटे हुए हैं। हाँ देखिए अब देखिए दादा पहचाना था इनके इनके
के के अरे काहे ना पहचानते हैं दादा, का हुआ कि ना पहचानते हैं?
हाँ
हमारे घर के आदमी हुए, हमारा आदमी हुए।
हाँ चुनावी माहौल कैसन बा एकदम?
हाँ। बढ़िया है।
विधायक बनिए कि का करिए?
अब अब ईश्वर के हाथ में न बा हम तो देवे खातिर तैयार बाड़ी।
हाँ। ठप्पा पड़ी?
हाँ हाँ काहे ना पड़ी।
हाँ।
हम्म।
का चुनाव चिन्ह बा इनकर?
हाथी।
हाथी।
हाथी बदियाई?
हाँ।
मायावती के?
हाँ।
हाँ।
हाँ हो मायावती के दिहल जाई।
तो का चाहता सरकार बन जाए तो का होके का करें विधायक?
बढ़िया बढ़िया।
इन इनसे का चाह बाकी मतलब बन गए विधायक तो इनसे कौन काम चाहता काम करेंगे?
काम हमार बरोबर करन।
विकास करें
हाँ रुक जाए का का?
उ- का, का करे के है?
हाँ।
काम तो सगरी हमार करन।
काम करे ना?
जौन कही ना तौन करन।
हाँ।
हाँ। का चाहत है?
सब कुछ मतलब हर जगह रेडी रहते हैं
और कोई सवाल हो तो पूछिए आप और कोई सवाल हो तो
हाँ?
रेडी रहते हैं।
रेडी रहता है हमेशा रेडी रहता है।
अरे गाँव के मंदिर है पूछ
और यही मंदिर है।
अच्छा अच्छा मंदिर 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 पूजा करते हैं?
हाँ।
हाँ।
हाँ हम ना पूजा करें पुजारी जन करल हैं।
तो, तो मंदिर पे आते जाते हैं ये?
अरे हमेशा आते हैं।
बहुत सहयोगदान मंदिर पर हमारी है।
हाँ। अच्छा कहाँ?
भाई का बहुत अच्छा सहयोगदान हर चीज़ माल मटेरियल दिहल वो मंदिर के सब जितना खर्च पड़ल है ओमे बहुत काफ़ी से काफ़ी सहयोग चुन्नू भाई का
हाँ। हाँ। अच्छा तो ये लोग ना कहिए कि मुसलमान हवा तो ऐसे कुछ ना रही।
ये सब बात ना रही ना ना।
हाँ।
ये जे भावना करे वो तो पागल है।
हाँ।
जब तू हमारे खातिर कुल कैले बाड़ा तोहरे खातिर हम कुछ करबे ना कर तो मतलब का रह जाई?
हाँ।
रही मतलब कोनो?
हाँ। तो मतलब जाति धर्म सबसे टूट गया नाता।
हाँ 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 हाँ।
साइकिल हाथी की साइकिल।
अरे साइकिल आ फूल तूल के छोड़ा भैया जे समाने बा घर की देवता के पूजे बके जइबो मैहर पूजे।
दारा सिंह चौहान के ना जानता हुआ
अरे भैया तो जान बाड़ी की जैते मधुबन का भाग के जो रहा।
हाँ।
वही लड़ते तो मज़ा आई हाँ।
हाँ। देखिए इसी तरह चुनावी चर्चाएं हम आपको दिखाते रहेंगे। अभी ये बसपा के प्रत्याशी हैं, इनका पूरा नाम है वसीम इकबाल चुन्नू भाई हैं। देखते हैं चुन्नू भाई यहाँ पर हाथी की सवारी पर बैठ करके सदन पहुंच पाते हैं या जनता किसको भेजती है। ये तो जनता सात तारीख के मतदान के दिन और दस तारीख को मतगणना में तय हो जाएगा। तो आप बने रहिए अभिषेक सिंह के साथ, तमाम चुनावी मुद्दे आपको गांव से शहर से दिखाता रहूँगा।